आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Central bank का डिपॉजिट का स्लिप कैसे भर सकते हैं। फ्रेंड, ये फॉर्म भरना बहुत ही ईजी होता है, लेकिन इसमें बहुत सारा छोटा छोटा कॉलम है, तो शायद ये फॉर्म देख के सब कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए मैं आपको इस फॉर्म के बारे में आज बताऊंगा और आपको भरकर भी एक फॉर्म दिखाऊंगा कि आप कैसे भर सकते हैं। ये सारा डिटेल मैं जो इस फॉर्म में भरूंगा वो सारा स्पेसिमेन होगा। आप, आपको ये डिटेल नहीं भरना, आपको अपना डिटेल भरना है, लेकिन मैं बस ये एक स्पेसिमेन फॉर्म आपको भर के आप दिखाऊंगा कि कैसे आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इसमें दो कॉपी होता है। डिपॉजिट स्लिप जो होता है इसमें दो कॉपी होता है। एक यहाँ पे ये कस्टमर कॉपी है जो डिपॉजिट करने के बाद इस पर सील और साइन लगा के स्टाफ आपको वापस दे देंगे। और ये दूसरा जो हुआ ये हमारा बैंक का कॉपी हुआ। ये पैसा के साथ आप बैंक का स्टाफ आपको मतलब ये देंगे नहीं आपको, ये वहाँ रख लेंगे। तो आपको ये दोनों ही पार्ट भरना है और दोनों में लगभग एक ही डिटेल भरना होता है, लेकिन आपको दोनों भरना होगा। चलिए हम इसे एक बार भर के देखते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ का अकाउंट विथ ब्रांच लिखना है, मतलब आपको आपका कौन सा ब्रांच में आपका अकाउंट है वो आपको यहाँ पे लिखना है। तो आपका जो भी ब्रांच में Central bank का जिस भी ब्रांच में आपका अकाउंट है वो आप यहाँ पे लिख दें। उसके नीचे यहाँ पे आपको नाम लिखना है। आपका जो नाम है या जिसके अकाउंट में आप पैसा जमा करना चाहते हैं उसका आप यहाँ पे नाम लिखेंगे। अगर आपको अपने अकाउंट में जमा करना है तो आप अपना नाम लिखेंगे। आप अगर Central bank में किसी और का अकाउंट में पैसा जमा करना चाहते हैं तो उसका आप नाम यहाँ पे लिखेंगे। और जिसका आप नाम लिखे हैं या जिसके अकाउंट में पैसा जमा करना चाहते हैं उसका दस डिजिट का Central bank का अकाउंट होता है, वो आपको पूरा अकाउंट नंबर यहाँ पे लिखना है। मैं यहाँ पे सिर्फ लाइन खींच दे रहा हूँ, लेकिन आपको पूरा ही अकाउंट नंबर, दस डिजिट का अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। अब आज का डेट, मतलब जिस डेट में आप पैसा जमा कर रहे हैं उसका डेट आपको यहाँ पे लिखना है। फ्रेंड, ये पूरा फॉर्म आप क्लियर भरिए और कोई भी कटिंग इसमें नहीं करिए। अगर कोई भी कटिंग करते हैं तो ये आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अभी यहाँ पे आपको लिखना है कि आप कितना पैसा जमा करना चाहते हैं। सपोज करिए मैं दस हज़ार जमा कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे दस हज़ार लिख देता हूँ और यहाँ पे वही पैसा आपको शब्द में लिखना है, टेन थाउजेंड ओनली। आप इसे कोई भी लैंग्वेज में भर सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश या कोई भी रीजनल लैंग्वेज जो भी आपका है या जिस जो आपको जो भी आता है आप उस लैंग्वेज में इसे ईजिली भर सकते हैं। अब ये पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप कैश जमा कर रहे हैं तो आप कौन सा नोट कितना जमा कर रहे हैं वो डिटेल आपको भरना है यहाँ पे, ठीक है। सपोज करिए कि दो हज़ार का नोट एक है आपके पास, तो आप यहाँ पे एक लिखेंगे। दो हज़ार गुने एक करेंगे इक्वल टू दो हज़ार हुआ तो आप दो हज़ार यहाँ लिखेंगे। पाँच सौ का नोट सपोज करिए हमारे पास सोलह है तो हम यहाँ पे सोलह लिखेंगे, is equal to यहाँ पे आठ हज़ार हो जाएगा गुना करके तो आठ हज़ार, और ये आठ हज़ार और दो हज़ार दस हज़ार हो गया तो यहाँ पे दस हज़ार लिख दिए। इस तरह से आपको कौन सा नोट आपके पास कितना है वो आपको यहाँ पे पूरा डिटेल भरना होगा, उसे कैलकुलेट करके पूरा नीचे लिखना होगा। तो ये पार्ट आप सही से ज़रूर भरिए।
इस तरह से हमारा ये डिपॉजिट स्लिप का बैंक कॉपी कंप्लीट हो गया। ठीक है, ये वाला पार्ट जो है अगर आप चेक जमा करते हैं उसके लिए भरना है, तो हमें ये, मैं एक कैश के लिए बता रहा हूँ, तो ये पार्ट हमें खाली छोड़ सकते हैं आप। ठीक है, अगर आप चेक जमा करते हैं तो आपको यहाँ पे वही लिखना है कि कौन सा बैंक का चेक है, कौन सा ब्रांच का है, यहाँ पे चेक नंबर और चेक का क्या अमाउंट है आप यहाँ पे लिखेंगे। अगर आप कैश के लिए कर रहे हैं तो इसे आप क्रॉस कर सकते हैं या खाली छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम देखते हैं कि ये कस्टमर कॉपी हम कैसे भरेंगे। इसमें भी लगभग वही डिटेल है, आपको वही सब भरना है। यहाँ पे आपको डेट भर देना है आज का, जो भी आप डेट उधर भरे हैं वही डेट आपको यहाँ भरना है, यहाँ इसका डेट भर देना है। यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर दस डिजिट का पूरा अकाउंट नंबर जिसमें आप पैसा जमा करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे भरना है। यहाँ पे फिर से आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ पे शब्द में आपको पैसा लिख देना है, नीचे आपको अंक में वही पैसा फिर से भर लेना है। ये वाला जगह आपको खाली छोड़ देना है। ठीक है, यहाँ पे जो स्टाफ आपका पैसा जमा करेंगे वहाँ पे सील साइन सब करके देंगे। और इधर आपका एक साइन है, जो बैंक कॉपी है इसमें आपको नीचे में यहाँ पे अपना इनिशियल या साइन यहाँ पे करना है। तो इस तरह से ये पूरा फॉर्म भरकर कंप्लीट हो गया है। ठीक है, इस तरह से आप Central bank का डिपॉजिट का फॉर्म भर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.